dilip ne वो न्यूज़ देख लिया टीवी पर जिसमें बताया जा रहा था कि संतोष को पुलिस ने पकड़ लिया है। दिलीप मरा नहीं है, ज़िंदा है, ये बात अब कंफर्म हो चुकी है।
दिलीप
दिलीप के चेहरे पर अभी भी आग से जलने के निशान है। दिलीप किसी आदमी के घर पर है जिसे दिलीप के बारे में सब कुछ पता है।
दिलीप
दिलीप अगर ज़िंदा था तो वो सबसे छुपा हुआ क्यों था इतने दिनों से, ये भी जानना भी बाकी है।
जब
dilip ne संतोष के जेल जाने की न्यूज़ टीवी पर देखी तो दिलीप बहुत ही ज़्यादा गुस्से में था। कोर्ट ने भले ही संतोष को सजा दे दी हो, लेकिन उसे असली सजा तो सिर्फ़ दिलीप ही देगा। dilip ne खुद वादा किया है कि वो हर हाल में संतोष को सजा देकर ही रहेगा।
भले
भले ही कानून उसे सजा दे या फिर ना दे, दिलीप मर गया है या ज़िंदा है, ये न्यूज़ चारों तरफ़ फैल गई है। दिलीप अपने ही मौत की न्यूज़ सुनता है तो टीवी पर वो हैरान हो जाता है।
अब
अभी ये जानना बाकी है कि दिलीप ने आखिर ऐसा क्यों किया, वो ज़िंदा है तो अपने परिवार के पास क्यों नहीं गया वापस।
से
पुष्पा बस्ती वालों का साथ दे रही थी और बापोदरा पार्टी का पुष्पा बस्ती वालों को कानून अपने हाथ में लेने के लिए मना कर देती है ताकि बस्ती वाले कोई गलत कदम ना उठा ले।
बाप
बापोदरा कार से जा रहा था कि तभी कुछ गुंडे आते हैं और बापोदरा पर वार करने लग जाते हैं। कार से निकालकर उसे डंडों से मारने लग जाते हैं।
बाप
बापोदरा की बेटी प्रार्थना चीखती चिल्लाती रह जाती है, मगर तब तक गुंडे बापोदरा को बहुत बुरी तरह से मार चुके होते हैं। वो गुंडे बाहर के नहीं बल्कि बस्ती वाले ही थे, जिसमें पकिया भी शामिल था। उन सभी लोगों ने बापोदरा को इसलिए मारा क्योंकि बस्ती तोड़ने का ऑर्डर बापोदरा ने पास किया था। इसी बात से लेकर पूरे बस्ती वाले बापोदरा के खिलाफ थे। पुष्पा ने एक बार तो बापोदरा को पकिया से बचा लिया, लेकिन इस बार बापोदरा को नहीं बचा पाई। बस्ती वालों ने गुंडों की तरह बापोदरा को इतना पीटा कि वो हॉस्पिटल में भर्ती हो गया। बापोदरा के साथ जो कुछ हुआ उन सबका जिम्मेदार प्रार्थना पुष्पा को मानती है। पुष्पा को वो बोल देती है कि अगर आपने लापरवाही नहीं की होती तो मेरे पापा के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ होता। आज अगर मेरे पापा ज़िंदगी और मौत के बीच लड़ रहे हैं तो सिर्फ़ आपकी वजह से।
बे
बेचारी पुष्पा फिर से बुरी बन गई। पुष्पा बस्ती वालों को बेघर होने से बचा रही थी, मगर उसे क्या पता था कि बापोदरा के साथ ऐसा कुछ हो जाएगा। एडॉप्शन ऑफ़िस वाले जब पुष्पा के पास गन देख लेते हैं तो वो सवाल करते हैं कि गन कहाँ से आई, जिसके बाद पुष्पा बता देती है कि वो गन पकिया की है।
ले
लेकिन पुष्पा की इस बात पर वो लोग यकीन नहीं करते हैं। अब ऑफ़िस वाले भी गुस्से में आ चुके हैं। अब तो स्वरा पुष्पा के घर पर रहने से रही। अब ऑफ़िस वाले स्वरा को पुष्पा के घर पर रहने की इजाज़त नहीं देगी। हो सकता है जो कुछ हुआ उन सबका जिम्मेदार अश्विन और दीप्ति पुष्पा को माने।
हो पुष्पा
सबका भला करने के लिए खुद मुसीबत में फंस जाती है, उसी को ही गलत समझा जाता है। लगता है पुष्पा को स्वरा की कस्टडी भी नहीं मिलेगी और उस पर गन रखने का इल्ज़ाम भी लग चुका है।
अब।
अब क्या करेगी पुष्पा, कैसे संभालेगी सब कुछ, उसके अपने ही उसके खिलाफ हो रहे हैं।